नमस्कार, आप देख रहे हैं Greater Jammu और मैं हूं आपके साथ नीतू सिंह। कुछ ही देर पहले हमने आपको एक दुखद समाचार बताया कि कल देर रात मुश्ताक काक साहब, जो एक्टर, डायरेक्टर और जिन्होंने फिल्म जगत में अपना काफ़ी नाम कमाया है, उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया है। इस समय हम उनके घर के बाहर हैं, ठीक बाहर हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लोगों का यहाँ पर अ, उनको आखिरी अलविदा कहने के लिए तांता लगा हुआ है। काफ़ी तादाद में यहाँ पर लोग इस समय यहाँ पर आए हुए हैं, क्योंकि कुछ ही देर में जो है अ, उनका जनाजा जो है यहाँ से निकाला जाएगा। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि लोग जो है इस समय काफ़ी शोक में डूबे हुए हैं, क्योंकि समाचार ही कुछ ऐसा है। उनके साथी, उन कलाकार जिन्होंने काफ़ी समय तक उनके साथ काम किया, इस समय वो भी हमारे साथ हैं। उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ कहना है उनका। सर, बहुत ही दुखद समाचार है कि आज जो है मुश्ताक काक साहब दुनिया को अलविदा कहकर चले गए। आपका, आप उनके साथ काफ़ी समय तक जुड़े हुए थे, कैसा सफ़र रहा और कैसे आप उनके बारे में बताएंगे?
ये वाकई एक बड़ी दुखदायक खबर है कि Jammu का मुश्ताक काक वो आज शारीरिक तौर पर हमारे बीच नहीं है। वो भगवान ने, अल्लाह ने जितने श्वास उनको दिए थे, वो अपनी ज़िंदगी का एक खूबसूरत जो दौर है वो जी कर यहाँ से हमसे अलविदा हो गए हैं। मुश्ताक काक एक बहुत बढ़िया इंसान है, बहुत बढ़िया इंसान था। और हम सब जानते हैं थिएटर, Jammu थिएटर की मूवमेंट में जो उनकी कंट्रीब्यूशन रही है, as art performer, as theatre director, as actor, as set designer, theatre की जितनी भी फील्ड्स हैं, हमारे Jammu में बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने थिएटर में अपना इतना नाम कमाया। बेशक उनको आजकल हम फिल्म इंडस्ट्री के नाम से जानते हैं, वो फिल्मों में उन्होंने काफ़ी काम किया, ख़ासकर लेटेस्ट उनकी जो मूवी गदर टू में उनका जो एक काफ़ी लीड रोल रहा है, उसमें उन, जो उन्होंने शोहरत हासिल की, पब्लिसिटी हासिल की, मैं उसकी बात नहीं करूँगा। मुश्ताक काक ने Jammu थिएटर को जो दिया है वो एक अपने आप में एक मिसाल है। जिस, जिस सच्चाई से, जिस ईमानदारी से उन्होंने ख़ुद को नहीं बनाया, बल्कि उन्होंने Jammu में थिएटर और रंगमंच के ज़रिए से जो लोगों को एक मैसेज दिया अपनी ज़िंदगी में, वो बड़ा काम एक हमें यादगार है हमारे लिए। और उसके लिए उसका जो नुकसान हुआ वो तो उसकी भरपाई तो बहुत मुश्किल है। और हम ऐसे वक्त पे क्या क्या कह सकते हैं। मेरा लगभग चार दशक से ज़्यादा उनका साथ रहा है और ऐसे मौके पर मुश्ताक काक का इस तरह से अचानक चले जाना, साठ बास बासठ साल की उम्र क्या उम्र होती है, कुछ नहीं, अभी बहुत एक्टिव थे वो। और जो विधान ने लिखा है, ऊपर वाले ने जो लिखा है, वो तो होके ही रहना है। हम सब मिलकर यही अल्लाह से दुआ कर सकते हैं कि वो उनको जन्नत नसीब करे और हम सब को, उनके परिवार वालों को इस दुखद घड़ी में हौसला की बात कर सकते हैं हम। और बस और क्या कहें, वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त था और सबसे बड़ी बात एक ज़िंदा इंसान था वो। ज़िंदा इंसान दूसरों के दुख दर्द समझता था, दूसरों की बात समझता था। आज खाली खाली लगेगा अभिनव का वो माहौल, मुश्ताक का की वो स्कूटी और वहाँ पर वक्त गुजारना, वो ठहाके, वो बातें, वो थिएटर की बातें, वो सब हम मिस करेंगे। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जो मिसाल मुश्ताक काक ने जला कर रखी है Jammu की थिएटर मूवमेंट को, जो उन्होंने लीड किया, वो रेपर्टी में भी रहे दिल्ली में, श्री राम सेंटर में उन्होंने काफ़ी देर काम किया और बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है उनकी। उनकी बिटिया इफ़रा, आज हम उन्हीं को उसी में देखेंगे और वाकई ये एक बहुत बड़ी क्षति है Jammu वासियों के लिए, थिएटर के लिए और हम लोगों के लिए।
मैं कहना चाहूँगा कि क्या कहें, कितने मरासिम थे हमारे उससे, वो जो एक शख्स है मुंह फेर के जाने वाला। मेरा शुरुआती दिनों में जो थिएटर मैंने ज्वाइन किया, तब से मुश्ताक मेरे बहुत करीबी दोस्त थे और ज़िंदगी के हर मरहले में वो मेरे साथ साथ रहे। जब दिल्ली में वो श्री राम सेंटर में डायरेक्टर बने, ये कोई छोटी अचीवमेंट नहीं है, लोग तरसते हैं उस पोजीशन को पाने के लिए, और वहाँ पे वो लगभग दस साल डायरेक्टर रहे। उन दिनों मैं भी दिल्ली में पोस्टेड था और वो हर संडे को मेरे पास मेरे फ्लैट में आ जाते थे और हम वो गोश्त ले आते थे अपने साथ में और हम बैठ के वो संडे के दिन गोश्त बनाते थे और बैठ के सारा दिन गप्पे मारते थे और खाते थे और पढ़ते थे, कोई स्क्रिप्ट्स पढ़ते थे, कुछ ऐसी चीज़ें पढ़ते थे। कोई भी कभी ज़िंदगी में उनको कोई डाउट होता था या किसी बारे में कोई शुबा होता था तो एकदम मुझे फ़ोन करते थे और कहते थे कि इसके बारे में क्या करना है। यहाँ पे Jammu में भी जब हम थे तो एक साथ उनके रिहर्सलों में जाना, उनके साथ काम करना। जब वो टेलीविज़न के लिए काम करने लगे तो हमने एक साथ मिलके बहुत सारे सीरियल्स हमने किए और फिल्मों में बाद में वो गए, बहुत अच्छी अच्छी फिल्में उन्होंने की। और मुझे नहीं लगता Jammu में कोई भी ऐसा शख्स है जिसने इतनी फिल्मों में काम किया है और इतना अच्छा काम किया है। अभी जो गदर टू रिलीज़ हुई है उसमें हीरोइन के फादर बने थे वो और बड़ा अच्छा रोल किया था। उससे पहले भी हाई जैक में या ऐसी बहुत सी फिल्मों में उन्होंने काम किया।
ये मेरा एक हिस्सा जो जाने वाला होता है वो अकेला वही नहीं जाता, आपकी ज़िंदगी के साथ जुड़ा हुआ जो उसका एक सफ़र होता है वो भी उसी के साथ चला जाता है, सिर्फ यादें बच जाती हैं। जब आज से तीन चार साल पहले ग्लोबल कल्चर समिट हुआ था अबू धाबी में, दुनिया भर के वहाँ पे थिएटर से जुड़े हुए लोग, डांस से, लिटरेचर से, म्यूज़िक से जुड़े हुए लोग वहाँ पे जमा हुए थे। उसमें India से हम दो ही आदमी थे, मैं और मुश्ताक। हम दोनों वहाँ पे कम से कम बारह तेरह दिन रहे और वहाँ पे डिफरेंट जो गतिविधियाँ हैं उनमें पार्टिसिपेट किया और बहुत अच्छा हमारा वो सफ़र रहा वहाँ पे। और अब वो, वो मुझे पापा कहते थे, वो फ़ोन करते थे, पापा ये मसला पै गया, दसो की करना है। मैं कहता हूँ अच्छा कोई बात नहीं, देखते हैं यार कोई ना कोई हल निकल आएगा। अब वो आवाज़ नहीं आएगी। ये हमारे मेरे लिए ज़ाती तौर पे तो एक सदमा है ही है, मगर ये पूरे देश में पूरी थिएटर फ्रेटर्निटी जो है पूरे देश की या हमारी रियासत की, उसके लिए बहुत बड़ा सदमा है, उसके लिए बहुत बड़ी हानि है कि वो शख्स जो इतना अच्छा थिएटर, इतने अच्छे अच्छे प्लेस किए, मुझे एक एक ड्रामा उनका याद आ रहा है। और मैं चूँकि थिएटर रिव्यूज़ लिखता था तो मैंने ज़िंदगी के सबसे बेहतरीन रिव्यूज़ उनके नाटकों के लिखे, इसलिए नहीं कि वो मेरे दोस्त थे, बल्कि इसलिए कि वो वाकई बहुत अच्छे थिएटर डायरेक्टर थे और बहुत मेहनत से काम करते थे।
लेकिन इतना ज़रूर करूँगा कि आज हमारा जो Jammu का थिएटर है, उनके जाने के बाद शायद अनाथ हो गया। जो उनका कंट्रीब्यूशन थिएटर में और फिल्म्स में था, पता नहीं दोबारा कोई ऐसा शेर पैदा होगा कि नहीं। अब गदर टू में देख लें, पहली कितनी फिल्में देख लें। अभी कमल हासन साहब के साथ वो श्रीनगर थे, एक फिल्म हमने साथ की है अभी कश्मीर से, वो आने वाली है। अभी कुछ दिन पहले मैं श्रीनगर में था तो उनका मुझे सुबह साढ़े आठ बजे कॉल होता है कि तू मिलने नहीं आया मेरे साथ। मेरे पास, मैं कहा मैं श्रीनगर में हूँ जनाब, मैं कुछ देर में हाजिर होता हूँ। पंद्रह बीस दिन पहले जब मैं उनसे मिलने आया, मैं एक डेढ़ घंटा उनके पास बैठा, उनकी तबीयत बड़ी ख़राब थी तब, लेकिन वो तब भी एक ही बात कह रहे थे कि मैनू थोड़ा जिहा ठीक हो लैन दे, अभिनव थिएटर जाना है, अकेडमी जाना है, मैं तेनू फ़ोन करांगा, गड्डी लैके आई, उत्थे जाना है, सारे नाल मिलना है।
देखिए, आज सबको यहाँ देख के तो ऐसा महसूस हो रहा है, बल्कि Jammu कश्मीर नहीं, हमारे पूरे हिंदुस्तान में ऐसे कलाकार पैदा नहीं होंगे। और मैं स्पेशली बात करूँगा थिएटर की, Jammu में जितने भी लोग हैं उन्होंने उनसे सीखा है और उन्होंने हमारी यहाँ की इंडस्ट्री को डेवलप किया है। मैं सिर्फ थिएटर की बात नहीं करूँगा, हमारी फ़िल्मों में जैसे अभी फ़िलहाल में ही उनकी एक फ़िल्म गदर आई, अभी एक फ़िल्म उन्होंने की आने वाली है कश्मीर से हुसैन साहब के साथ की, और बहुत सारी फ़िल्में जो हैं अभी उनकी आने वाली हैं। तो हमारे इंडस्ट्री में इस चीज़ की कमी जो है वो अब हम पूरी नहीं कर पाएंगे। वो तो उन्होंने जाना था, वो चले गए, ये सच्चाई है। बट हम लोग जो हैं, जो फिल्म मेकर यहाँ पे हैं, उनकी कमी अब हम जो बहुत महसूस करेंगे वो पूरी नहीं कर पाएंगे। और ऐसे कलाकार, ऐसे डायरेक्टर, ऐसे थिएटर वाले बहुत कम पैदा होते हैं। हमारे Jammu कश्मीर की शान थे वो, बल्कि पूरे हिंदुस्तान की शान थे, और उन्होंने Jammu कश्मीर का नाम रोशन किया है पूरे हिंदुस्तान में। तो मैं ये कहूँगा कि आज इस दुखी मौके पे क्या बोलूँ, ऊपर वाला उनको जन्नत में आला मुकाम नसीब अता फ़रमाए। और हमारे लिए बहुत सदमे की बात है ये।
एक्चुअली मुश्ताक हमारे दोस्त थे और एक अच्छे कलाकार और एक बेहतरीन इंसान थे। आज वो हमारे बीच नहीं रहे हैं। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे और उनके परिवार को इतनी शक्ति दे कि वो इस दुख की घड़ी में अपने आप को संभाल पाएँ। ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जो इतनी गुर्बत से उठते हैं और अपने टैलेंट को एक मुकाम पे पहुंचाते हैं और Jammu का नाम जो है पूरा हिंदुस्तान में उन्होंने किया। इससे ज़्यादा आज कुछ नहीं कहा जा सकता है।
वो कहते हैं ना कि ज़माने ने मारे जवां कैसे कैसे, ज़मीं खा गई आसमां कैसे कैसे। हम लोगों की मुलाकात national school of drama Jammu में जब हुआ था तब हुई थी, और मैंने इनके अंडर काफ़ी काम किया, थिएटर किया, काफ़ी नाटक किए, और मेरे ये उस्ताद थे, मेरे गुरु थे, और बहुत बेहतरीन इंसान थे। और मेरे जो इनके साथ घरेलू ताल्लुकात थे, इनके बेटे के साथ, इनकी बच्चियों के साथ, मैं हमेशा इनके घर जाता था। और बहुत दुख की बात है कि हमारे एक और किताब बंद हो गई। बहुत बड़ा एक कद था इनका, बहुत बड़ा नाम था इनका, मुश्ताक जी का। बहुत, मैं नहीं समझता कि कोई भी बच्चा जो है Jammu में जो थिएटर से हो रिलेटेड हो या मीडिया टीवी से या किसी फिल्मों से रिलेटेड हो, वो इनके अंडर उसने काम ना किया हो। बाकी मैं यही दुआ करूँगा कि ऊपर वाला अल्लाह ताला इनके घर वालों को सब्र दे, इनकी भाभी जो हमारी हैं, इनकी वाइफ, इनके बच्चे, हिना, उमा, इनका बेटा, अल्लाह ताला उनको सब्र दे, मैं यही कह सकता हूँ।
इस गमगीन माहौल में जहां आज Mushtaq Kak साहब दुनिया को अलविदा कहकर चले गए, India में ही नहीं उन्होंने Jammu के थिएटर को एक बहुत बड़ा मुकाम दिया है। बॉलीवुड में भी कई सारी मूवीज़ की, अपना नाम बनाया, Jammu कश्मीर का नाम रोशन किया, लेकिन आज वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन नाम उनका इसी तरह से बरकरार बना रहेगा। जब तक Jammu थिएटर है, जब तक मीडिया फ्रेटर्निटी है, उनका नाम इसी तरह से बुलंद रहेगा। इसी तरह की अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए Greater Jammu के साथ। कैमरामैन अजय जाड़ू के साथ मैं नीतू सिंह, Greater Jammu के लिए धन्यवाद।